हेलो एवरीवन, आज हमारी रेसिपी में बना है कटहल की सब्ज़ी, जो कि चिकन और मटन के बराबर होती है। उनसे भी ज़्यादा टेस्टी होती है सब्ज़ी खाने में, जो कि घर में सबको बहुत ही पसंद आती है ये सब्ज़ी। Annu Desi Tadka में आपका स्वागत है। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 250 ग्राम कटहल ले लिया है। मार्केट से कटहल इसी तरीके से कटिंग करके मिल जाता है आसानी से। तो यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और ये मैंने एक चम्मच भर के तेल ले लिया है। मैंने सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही स्वाद बनती है, तो इसीलिए मैं सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। यहाँ देखिए तेल गरम हो गया है, तो पहले कटहल को मैं अच्छे से इसमें फ्राई कर लूँगी। कई लोग कटहल को उबाल के भी बनाते हैं, लेकिन मैं उसको डायरेक्ट फ्राई करके बनाती हूँ, जिससे कि इसके अंदर एक क्रंच रहे और ये बहुत ही टेस्टी रहे। तो फ्राई करने में मैं 30 से 40 परसेंट इसके अंदर गला लेती हूँ, जिससे कि जब हम कटहल को मसाले में मिलाएं तो कटहल गल जाए। तो यहाँ देखिए कटहल फ्राई हो गया है। हमें इतना ही लाइट ब्राउन तक फ्राई करना है, कटहल को ज़्यादा फ्राई नहीं करना, नहीं तो ये कड़ा भी हो सकता है। तो सारे कटहल मैं निकाल लेती हूँ। तो मैंने कटहल निकाल लिया है। अब यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं। ये ले लिया चार से पाँच लौंग ले लिया है, दो हरी इलायची ले ली, एक छोटी बड़ी इलायची, गोल मिर्च ले लिया है सात से आठ, जिनको मैंने ऐसे दरदरा कूट लिया है। तो एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है, जावित्री का फूल भी लिया है, दो तेज़पत्ता और आधा जीरा चम्मच ले लिया है। तो खड़े मसाले में मैंने यही लिया है और इसको मैंने ऐसे दरदरा कूट लिया है, जिससे कि इसका जो फ्लेवर है सब्जी में वो बहुत ही बढ़िया आए। तो देखिए यहाँ तेल बच गया है जिसमें मैंने कटहल को फ्राई किया था, इसी में मैं छोंक लगाऊंगी। तो यहाँ मैंने वन फोर टेबल स्पून हींग ले लिया है। अभी जो मैंने खड़ा मसाला था उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। हमें इसे सिर्फ लाइट ब्राउन करना है, ज़्यादा काला नहीं करना है, जिससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो यहाँ देखिए इसको चलाते हुए मैंने लाइट ब्राउन कर लिया है और गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम लो रखा है। अब यहाँ मैं प्याज डाल दूँगी। तो ये मैंने एक बड़ा प्याज लिया है जिसको मैंने ऐसे स्लाइस में कटिंग कर लिया है। अब उसको भी मैं लाइट ब्राउन करूँगी। इसको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, लाइट ब्राउन ही करना है, जिससे कि इसके अंदर जो फ्लेवर है बहुत अच्छा है। तो यहाँ मैंने एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है कद्दूकस करके, और सात से आठ लहसुन की कलियाँ और ये आठ से बारह लहसुन की लिप्स ले ली है। ये जो खड़ा लहसुन मैंने लिया है इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा सब्जी में। तो ये मैंने कद्दूकस किया हुआ अदरक और लहसुन को मैं इसमें डाल दूँगी और इसी समय पे मैं जो मैंने लहसुन की जो मैंने कली काटी है उसको भी मैं इसमें डाल दूंगी। तो इस तरीके से आप एक बार इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइएगा। ये बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो यहाँ मैंने दो प्याज ले लिए हैं जिसको मैंने ऐसे इसकी एक एक लेयर निकाल ली है। तो इसका भी एक बहुत अच्छा टेक्सचर आता है प्याज का। आपने देखा होगा सूखा जो ड्राई सब्जी हम बनाते हैं तो उसमें इसी तरीके से हम प्याज की लेयर को डाल देते हैं, जिससे कि प्याज अच्छी लगे खाने में। तो यहाँ देखिए प्याज भी लाइट ब्राउन हो गई है। बस हमें इसी स्टेज पे प्याज को ब्राउन करना था। अब हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच देगी मिर्च कलर के लिए, वन फोर्थ हल्दी, ये कलर के लिए मैं इसी समय पे डाल दूँगी और इसको यहाँ मैं अच्छे से चला के मिला लूँगी जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छे से आ जाए। तो यहाँ देखिए बढ़िया से मैंने इसको मिला लिया है। अब डालेंगे दो टमाटर की प्यूरी। इसको मैंने कद्दूकस किया है, मैंने कोई भी मसाला ग्राइंड नहीं किया है, सबको मैंने इसे कद्दूकस किया है या खड़े मसाले का यूज़ किया है। तो इसी तरीके से देखिए इसको चलाते हुए मैं पूरा मिला के फिर मैंने यहाँ पे एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया है और इसी के साथ हम डालेंगे यहाँ पे वन फोर्थ तीखी वाली लाल मिर्च। आप स्वाद के अनुसार तीखा कर सकते हैं। ये मैंने एक चम्मच मीट मसाला ले लिया है क्योंकि हम कटहल की सब्ज़ी बना रहे हैं और नमक स्वाद अनुसार आप ले सकते हैं। तो मसाले बस मैं इतने ही यूज़ करूँगी, इसके अलावा मैं और कोई मसाला ऐड नहीं करूँगी। तो इन्हीं मसाले में हम बनाएंगे चिकन मटन जैसा कटहल की सब्ज़ी। और ये देखिए मसाला भूज गया है, यहाँ मैंने दो हरी मिर्च डाल दी है तीखे के लिए। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए मसाला भूज गया है चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट लगा है मसाले को भूजने में। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी हरा धनिया, जिससे कि इसका फ्लेवर थोड़ा मसाले में भी अच्छे से आए। हम ऊपर से तो धनिया डालेंगे, लेकिन यहाँ मैंने मसाले में भी हरा धनिया डाल दिया है। और ये एक चम्मच ले लिया है भर के कस्तूरी मेथी, जिसको हाथ से रफ करते हुए मैं इसमें डाल दूँगी। कस्तूरी मेथी का तो आपको पता है टेस्ट कितना अच्छा होता है सब्जी में। तो मसाला एकदम रेडी हो गया है भूज के। अब हम यहाँ पे जो हमने कटहल फ्राई किए थे उसको मैं इसमें डाल के एक मिनट तक मसाले में बहुत अच्छे से इसको भूज लूँगी, जिससे कि मसाला कटहल के अंदर पूरा मिल जाए। तो इसी तरीके से चलाते हुए देखिए मैं इसको एक मिनट तक भूज लूँगी। तो यहाँ एक मिनट मैंने भूज लिया है। अब इसमें मैं पानी डालूँगी। तो देखिए पानी मैं थोड़ा ही डालूँगी क्योंकि मैं ड्राई कटहल बना रही हूँ, भुना कटहल बना रही हूँ। अगर आपको रस्सा लगाना है तो आप पानी अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं, अगर आपको चावल से खाना है तो। तो देखिए मैंने इतना ही पानी डाला है। अब मैं इसको लो फ्लेम पे 10 मिनट तक पकने दूँगी। तो देखिए अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए पाँच मिनट हो गया है। तो पाँच मिनट में आप देख सकते हैं कटहल ने अच्छे से उबाल आ गया है। अब मैं इसको चला लूँगी, जिससे कि नीचे जो मसाला लग रहा है उसको मैं एक बार चला लूँगी इस तरीके से। अब जो पाँच मिनट बचा है मैं उसको ऐसे खोल के ही भूज के अच्छे से कटहल को भूज लूँगी। तो ये देखिए आप ये जो तेज़ पत्ता है इसको आप हटा सकते हैं, जिससे कि आपको चलाने में सब्जी दिक्कत ना हो। तो इस तरीके से भूनते हुए आपको पाँच मिनट में आपकी कटहल की सब्ज़ी बनके एकदम तैयार हो जाएगी। तो आप मेरी रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो ये देखिए एकदम गल गया है। तो इसी स्टेज पे मैं इसको चलाते हुए दो से तीन मिनट अच्छे से भूज लूँगी और ये हमारा कटहल हो गया है तैयार। यहाँ मैंने धनिया पत्ती डाल दी है, गैस कर दिया है बंद। अब करेंगे हम इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, आप देखने में ही कितना टेस्टी लग रहा है।
एकदम चिकन मटन जैसा लग रहा है। ये देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। तो इसी तरीके से आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.